हलो गुड मॉनिंग माई दियर स्टुदेंट्स आइम यूर इंग्लिस टीचर मुहमद जमीर एंड वेलकम बैक आफ्टर यूर हॉलिडे हलो बच्चों आज हम जो है स्लीप बेबी स्लीप 3.1 स्लीप बेबी स्लीप यह पोएम देखेंगे आज से यूनिट 3 आपका है यानिके सेकंड टर्म का सलेबस आज से स्टार्ट हो रहा है तो छुट्टियों के बाद आपका फिर से वेलकम है अब हम देखेंगे सबसे पहले हैं पोएम स्लीप बेबी स्लीप यह एक लला बाय है लला बाय किसे कहेंगे लला बाय एक ऐसी पोएम में ऐसा गीत होता है, जो माँ अपने बच्चे को शुलाने के टाइम पर गाती है, वो लोरी गा के सुलाती है, लाला भाइयानी के लोरी यहां पर एक लोरी दीगई है, बहुत ही प्यारी लोरी है, हम पहले लोरी को गाएंगे, उसके बाद फिर इसका translation देखेंगे ठीक है तो अब यहाँ पर जो पोएम है इसमें थोड़ा सा हमको कुछ धून कुछ रिदम जो है add करना पड़ेगा ठीक है चलिए पढ़ते हैं एक मरतबा आप ध्यान से सुन लीजिए ला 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 लो और आटा। Sleep, baby, sleep, and I will give thee a sheep, which with its golden bell shall be a little play, fellow for thee. Sleep, baby, sleep, la-la-la-la, la-la-la-la-la, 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 la-la-la-la, la-la-la, la-la-la-la-la-la. Sleep, baby, sleep, and bleed not like a sheep, us as the shepherd's angry dog, will come and bite my naughty rock. Sleep, baby, sleep, la-la-la-la, la-la-la-la-la-la, la-la-la-la, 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 la-la-la-la. बार्किंग डॉग वर्योमे कानोड माय बेबी सो स्लीब बेबी स्लीब किसी लालाला اللूरह ّ prag और है और यह जू लालाबाई रगाना है और यह जो लालाबाई है वह अक्सर जो है जो लेडीज रहें कि उनकी आवाज में बहुत अच्छी लगीगी क्योंकि लला बाई यह मां ही जो है अक्सर गाती है ठीक अच्छा लिए तो हमने जो है कोशिश की गाने की अब हम इसका ट्रांसलेशन देखते हैं sleep baby sleep मतलब सो जाओ बच्चे यह सो जाओ baby सो जाओ sleep baby sleep your father hurts his sheep तो मा यहाँ पे जो है आप तस्वीर में भी देख रहे हैं नीचे किस सिर्फे से एक जाड़ है पेड़ है चोटा सा उसके नीचे अपने बच्चे को लेकर बैठी है और गीत गा रही है और उसको सुला रही है और क्या कही रही है कि स्लीप बेबी स्लीप और फादर हर्ट सी शीप उसके फादर जो है वो शीप यानिके भेड़ जो बक्रियां है भेड़े जो होती है उनको हांक रहे हैं हर्ट यानिके हांक ना समालना तो फादर उसके यहां पर नहीं है बच्चे के वो क्या करें हैं भेड़ों को हांक रहे हैं और तुमारी मा क्या करी है वो छोटे से लिटल ट्री को छोटे से पेड़ को क्या करती है शेक करती है हिलाती है फ्रॉम विच फॉल प्रेटी ड्रीम्स ऑन दी तो क्या होता है उसके उपर से प्यारे प्यारे खुबसूरत ड्रीम्स ड्रीम्स यानि के खौब जो है उस पर से गिरते हैं स्लीप बेबी स्लीप तो बच्चे कह रही के तुम सो जाओ मा क्या कर रही है उसे छोटे से पेड़ को हिला रही है और उस पे से प्यारे प्यारे खौब जो है नीचे गिरेंगे तुमको बहुत अच्छे अच्छे सपने आएंगे सेकंड स्टंजा स्लीप बेबी स्लीप दगेवन्स और वाइट विच्छीप अब यहां पर हेवily में यहीर आसमान को खागए आकाश Veget сам क्या सह ए वाइट विच्छीप शीप से वाइट हो चुका है अब शीप से क्या हो चुका है वाइट हो चुका है और ध्यार लैंपस दोस इस्टार सो ब्राइट और जो ज्यादा चमकने आले तारे हैं आस्मान में जो ज्यादा चमकने आले तरे हैं जो क्या है लैंब्स यानिकि छोटे तो मेमने होते हैं भीड़ के जो छोटे चोटे बच्चे होते हैं वह क्या है वह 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 जैदा चुंत आफ्ण अल-स्टार दो छोटे मेमने पो यहां पर किया गया है आसमान को यंदे म 대한 सब्सक्राइब होता है एक जैसा ग्राउंड वाज एक चरागा जहां पर भीड़े चरते हैं और एकषु हम आन Tillा कि असमान कैक다면 एक चरागा है वहाँ पर जो स्टार्स है वो पूरे क्या है वो भेड़े है और जो मून है वो क्या है वो शेफ़ाट है उनको हाकने वाला ठीक है अब नेक्स स्टांजा sleep baby sleep and I will give the a sheep हाँ दी का मतलब जो है ये old English में दी यू के लिए इस्तेमाल होता है यू यानि के तुम तुम के लिए क्या इस्तेमाल होता है दी तो मैं तुमको एक शीप एक भेड़ दूँगी मा क्या कह रही है बच्चों को यहाँ पर एक लालस दे रही है इस स्टांजा में क कि तुम सो जाओ मैं तुमको क्या करूंगी एक एक शीप जो है मैं तुमको दूंगी विच इस गोल्डन बेल और उसके गले में क्या होगी एक गोल्डन बेल होगी सुनेरी रंग की गोल्डन घंटी होगी शल भी अ लिटल प्लेट फेलो फॉर दी और वह तुमारे के सब में खेलो, sleep baby sleep, सोजाओ baby, सोजाओ, अब next stanza, sleep baby sleep and bleed not like a sheep, सोजाओ baby, सोजाओ and bleed, बिलिट यानि कि जो भेड़ें पुकारती आवाज लगाती हैं, मैं कि उसे बिलिट कहते हैं, तुमा कहरी है कि एक sheep के जैसी आवाज मत निकालो और सोजाओ, और as the shepherd's angry dog will come and bite my naughty rock अब यहाँ पर एक thread डाल रही है मा डरा रही है बच्चे को बच्चा अब नहीं सो रहा है तो उसको डरा रही है अगर तुम इस मेमनी के तरह चिलाना बन नहीं करोगे और as the shepherd's angry dog तो shepherd का गटरिये का जो angry dog है जो कुता है खतरनाक वो आएगा will come and bite my naughty rock naughty rock यह नहीं के शरारती बच्चा तो वो आएगा और मेरे शरारती बच्चे को bite करेगा काटेगा इसलिए sleep baby sleep तुम क्या करो सो जाओ यहाँ पर एक thread जो है मा डाल रही है उसको डरा रही है के सो जाओ वरना कुता आके काटेगा तुझे उसके बाद last sentence sleep baby sleep go out and hurt the sheep go out you barking black dog go अब यह thread जो डाला था उसने कुते का अब यहाँ पर निकाल दे रही है उस कुते को हकाल रही है sleep baby sleep सो जाओ baby सो जाओ go out and hurt the sheep go out you barking black dog go जाओ आपने भेड़ों को हाँ को go out you barking black dog बोंकने वाले काले कुते go चले जाओ यहाँ से and we can not my baby सो और मेरी बेबी को बच्चे को बिलकुल मत जगाओ sleep baby sleep तो इस तरिखे से यहाँ पर बहुत ही अच्छी यह लला भाई हमने देखे हैं और लास्ट में देखते हैं sleep baby sleep is a traditional लला भाई sleep baby sleep एक traditional यान के रिवायती एक बहुत पुरानी लला भाई है लला भाई is a quick soothing song that is used to lull a child to sleep लला भाई एक छोटा सा गीत होता है जो एक बच्चे को सुलानी के लिए सिम्माल होता है यह page number 59 का हमने आज यह लला भाई बहुत ही प्यारी सी देखे हैं hope आपको यह समझाई होगी और इसके question answer जो है हम next video में देखेंगे thank you very much प्यारी सिम्माल प्यारी सी देखेंगे